नमस्कार बच्चों।
कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग अपने घरों में स्वस्थ और सुरक्षित होंगे।
बच्चों।
आज का पाठ शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से कुछ बातें करूँगा। ध्यान से मेरी बातों को सुनें और जवाब देने की कोशिश करें।
बच्चों।
आप पहाड़ों की सैर पर गए हैं? कौन-कौन गया है पहाड़ों की सैर पर? अरे वाह, बहुत सारे लोग गए होंगे ना पहाड़ों की सैर पर। कहाँ-कहाँ गए हैं आप लोग? शिमला, मनाली, हाँ दार्जिलिंग, मसूरी, नैनीताल, बहुत सारी जगहों पर गए हैं आप लोग। शाबाश। मुझे ज़रा ये बताएंगे, आपने पहाड़ों पर झरने देखे हैं? देखे हैं ना झरने? बर्फीली पहाड़ियों की चोटियों के बीच में से कहीं पहाड़ के ऊपर से नीचे कल कल गिरता झरना, है ना? और आप में से कईयों ने तो उसमें स्नान भी किया होगा, किया है ना? चलो अच्छा, मुझे एक बात और बताओ, नदियाँ कहाँ से निकलती हैं? आपने नदियाँ देखी हैं ना? तो नदियाँ कहाँ से निकलती हैं? बिल्कुल सही, पहाड़ों से निकलती हैं नदियाँ। कौन-कौन सी नदियाँ निकलती हैं पहाड़ों से? हाँ, लगभग सारी नदियाँ निकलती हैं पहाड़ों से। गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र, सिंधु, सभी नदियाँ लगभग पहाड़ों से निकलती हैं। इसीलिए इनको पहाड़ों की बेटियाँ कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पहाड़ों की बेटियाँ। तो आज जो हम पाठ पढ़ने जा रहे हैं उसका नाम है हिमालय की बेटियाँ।
बच्चों।
इस पाठ का नाम हिमालय की बेटियाँ क्यों रखा गया है? हिमालय हमारे देश में सबसे बड़ी पहाड़ी श्रृंखला है। हिमालय की गोद से ही कई सारी नदियाँ निकलती हैं। जो लोग उत्तराखंड में रहते हैं वो जानते हैं कि हिमालय की गोद से कितनी नदियाँ निकलती हैं। गंगा, यमुना, अलकनंदा, ये उत्तराखंड की प्रमुख नदियाँ हैं। उसी तरह से तिब्बत से निकलती हुई ब्रह्मपुत्र नदी भी पहाड़ों से निकलती है। हमारे देश की प्रमुख नदियाँ हिमालय से ही निकलती हैं। ब्रह्मपुत्र, सिंधु प्रमुख नदियाँ हैं। तो ये नदियाँ पहाड़ों से निकलती हैं, हिमालय से निकलती हैं, इसीलिए इस पाठ का नाम हिमालय की बेटियाँ रखा गया है।
बच्चों।
इस पाठ में हम नदियों के बारे में पढ़ेंगे। तो इस पाठ के पठन से पहले हम थोड़ा सा पाठ समझ लें।
बच्चों, हम नदियों को माता का दर्जा देते हैं। हमारे देश में नदियाँ माता का दर्जा प्राप्त किए हुए हैं। और किस लिए प्राप्त किए हुए हैं? क्योंकि ये हमारी संस्कृति की जनक है। नदियों के किनारे ही हमारी संस्कृति ने जन्म लिया है। आपने देखा होगा ना, नदियों किनारे बड़े बड़े शहर हैं। कानपुर, बनारस, इलाहाबाद, हरिद्वार, ऋषिकेश बड़े बड़े शहर हैं। क्यों बनते हैं ये शहर? क्यों बनते हैं ये नगर? क्योंकि नदियों के पानी से ही हमें जीवन मिलता है, हमारे समाज को गति मिलती है, हमारी संस्कृति जन्म लेती है, हमारे खेतों को पानी मिलता है, हमारी फसलों की सिंचाई होती है। और फसलों की सिंचाई होती है तो हमें अनाज मिलता है, जिसे हम खाकर बड़े होते हैं और इसीलिए नदियों को माता कहा जाता है। परंतु इस पाठ में तो नदियों को हिमालय की बेटियाँ कहा गया है। क्यों कहा गया है? लेखक कहता है कि मैदानी इलाकों में नदियाँ अपना विशाल रूप धारण कर लेती हैं। विशालता के साथ साथ उनमें शांति भी होती है, वो शांत और विशाल होती हैं। लेकिन यदि आप पहाड़ों पर जाकर देखें, जहाँ से नदियाँ निकलती हैं तो वहाँ वह विशाल नहीं होती। उनकी पतली धारा बड़ी तेज़ी से कल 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 गिरती रहती है। कल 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 कर करते हुए वो मैदानी इलाकों की तरफ बढ़ती हैं। उसी तरह से जैसे छोटी छोटी बेटियाँ बड़ी नटखट चंचल होती हैं, उछलती कूदती भागती हैं, उसी तरह से ये नदियाँ भी पहाड़ों से अलग होती हैं, किंतु चंचलता के साथ उछलती कूदती मैदानी इलाकों की तरह भागती हैं। मैदानों में आकर वो एक संभ्रांत महिला बन जाती हैं, शांत हो जाती हैं, विशाल हो जाती हैं, किंतु पहाड़ों की गोद में वो उसकी बेटियों की तरह बड़े नटखटपन के साथ, बड़े चंचलता के साथ उछलती कूदती खेलती हैं। इसीलिए लेखक पहाड़ों की गोद में से निकलती नदियों को, इनकी पतली धाराओं को बेटियों की संज्ञा देता है। लेखक कहता है कि मैदानी इलाकों में ये नदियाँ माता का दर्जा प्राप्त कर लेती हैं, किंतु पहाड़ी इलाकों में ये नदियाँ बेटियाँ और बहनें हो जाती हैं। और हमें इसी नज़र से देखना चाहिए, हम केवल माताओं की नज़र से क्यों देखें। लेखक कहता है कि शुरू में मैं भी ऐसा ही कुछ देखता था, पर जब मैं पहाड़ी पर गया, जब मैं हिमालय पर घूमने गया, तो मैंने देखा कि इनकी पतली पतली धाराएँ कितनी सुंदर और मनोहर होती हैं, जो बेटियों की तरह उछलती खेलती नाचती मैदानी इलाकों की तरफ बढ़ती।
बच्चों, तो आइए इस पाठ का पठन करें और समझें कि नदियाँ किस तरह हिमालय की गोद से अलग होकर समुद्र में मिलती हैं और अपने कितने रूपों में परिवर्तित होती हैं। तो चलें पढ़ें हम ये पाठ। चलिए किताब खोलिए और मेरे साथ इस पूरे पाठ का पठन कीजिए।
बच्चों,
मैं आपके साथ साथ पढ़ूंगा, आप मुझे ध्यान से सुनेंगे और ध्यान से सुनेंगे तो आपको पता चलेगा कि मैं कठिन शब्दों का उच्चारण कैसे कर रहा हूँ। तो आप कठिन शब्दों का उच्चारण करने में सक्षम हो जाएंगे। चलो पढ़ते हैं। पाठ का नाम, जैसा कि मैंने बताया, हिमालय की बेटियां। अभी तक मैंने उन्हें दूर से देखा था। बड़ी गंभीर, शांत, अपने आप में खोई हुई सी लगती थीं। संभ्रांत महिला की भांति वे प्रतीत होती थीं। उनके प्रति मेरे दिल में आदर और श्रद्धा के भाव थे। माँ और दादी, मौसी और मामी की गोद की तरह उनकी धारा में डुबकियां लगाया करता। परंतु इस बार जब मैं हिमालय के कंधे पर चढ़ा तो वे कुछ और रूप में सामने थीं। मैं हैरान था कि यही दुबली पतली गंगा, यही यमुना, यही सतलुज समतल मैदानों में उतरकर विशाल कैसे हो जाती हैं। इनका उछलना और कूदना, खिलखिलाकर लगातार हंसते जाना, इनकी यह भावभंगी, इनका यह उल्लास कहाँ गायब हो जाता है मैदान में जाकर। किसी लड़की को जब मैं देखता हूँ, किसी कली पर जब मेरा ध्यान अटक जाता है, तब भी इतना कौतूहल और विस्मय नहीं होता जितना कि इन बेटियों की बाल लीला को देखकर। कहाँ ये भागी जा रही हैं? वह कौन लक्ष्य है जिसने इन्हें बेचैन कर रखा है? अपने महान पिता का विराट प्रेम पाकर भी अगर इनका हृदय अतृप्त ही है तो वह कौन होगा जो इनकी प्यास मिटा सकेगा? बर्फ जली नंगी पहाड़ियाँ, छोटे छोटे पौधों से भरी घाटियाँ, बंधुर अधित्यकाएँ, सरसब्ज उपत्यकाएँ, ऐसा है इनका लीला निकेतन। खेलते खेलते जब ये ज़रा दूर निकल जाती हैं तो देवदार, चीड़, सरो, चिनार, सफ़ेदा, कैल के जंगलों में पहुंचकर शायद इन्हें बीती बातें याद करने का मौका मिल जाता होगा। कौन जाने बूढ़ा हिमालय अपनी नटखट बेटियों के लिए कितना सिर धुनता होगा। बड़ी बड़ी चोटियों से जाकर पूछिए तो उत्तर में विराट मौन के सिवाय उनके पास और रखा ही क्या है।
सिंधु और ब्रह्मपुत्र, ये दो ऐसे नाम हैं जिनके सुनते ही रावी, सतलुज, व्यास, चिनाब, झेलम, काबुल, कपिशा, गंगा, यमुना, सरयू, गंडक, कोसी आदि हिमालय की छोटी बड़ी सभी बेटियाँ आँखों के सामने नाचने लगती हैं। वास्तव में सिंधु और ब्रह्मपुत्र स्वयं कुछ नहीं हैं। दयालु हिमालय के पिघले हुए दिल की एक एक बूंद न जाने कब से इकट्ठा होकर इन दो महानदों के रूप में समुद्र की ओर प्रवाहित होती रही हैं। कितना सौभाग्यशाली है वह समुद्र जिसे पर्वतराज हिमालय की इन दो बेटियों का हाथ पकड़ने का श्रेय मिला। जिन्होंने मैदानों में ही इन नदियों को देखा होगा, उनके ख्याल में शायद ही यह बात आ सके कि बूढ़े हिमालय की गोद में बच्चियाँ बनकर ये कैसे खेला करती हैं। माँ बाप की गोद में नंग धड़ंग होकर खेलने वाली इन बालिकाओं का रूप पहाड़ी आदमियों के लिए आकर्षक भले न हो। मुझे तो ऐसा लुभावना प्रतीत हुआ वह रूप कि हिमालय को ससुर और समुद्र को उसका दामाद कहने में कुछ भी झिझक नहीं होती। कालिदास के विरही यक्ष ने अपने मेघदूत से कहा था, बेत्रवती यानी बेतवा नदी को प्रेम का प्रतिदान देते जाना, तुम्हारी यह प्रेयसी तुम्हें पाकर अवश्य ही प्रसन्न होगी। यह बात इन चंचल नदियों को देखकर मुझे अचानक याद आ गई और सोचा कि शायद उस महाकवि को भी नदियों का सचेतन रूपक पसंद था। दरअसल जो भी कोई नदियों को पहाड़ी घाटियों और समतल आंगनों के मैदानों में जुदा जुदा शक्लों में देखेगा, वह इसी नतीजे पर पहुंचेगा। काका कालेलकर ने नदियों को लोक माता कहा है, किंतु माता बनने से पहले यदि हम इन्हें बेटियों के रूप में देख लें तो क्या हर्ज है। और थोड़ा आगे चलिए, इन्हीं में अगर हम प्रेयसी की भावना करें तो कैसा रहेगा। ममता का एक और भी धागा है जिसे हम इनके साथ जोड़ सकते हैं। बहन का स्थान कितने कवियों ने इन नदियों को दिया है। एक दिन मेरी भी ऐसी भावना हुई थी। थोलिंग की बात है, मन उचट गया था, तबीयत ढीली थी। सतलज के किनारे जाकर बैठ गया। दोपहर का समय था। पैर लटका दिए पानी में। थोड़ी ही देर में उस प्रगतिशील जल ने असर डाला। तन और मन ताज़ा हो गया। तो लगा मैं गुनगुनाने, जय हो सतलज बहन तुम्हारी, लीला अचरज बहन तुम्हारी, हुआ मुदित मन हटा खुमारी, जाऊँ मैं तुम पर बलिहारी, तुम बेटी यह बाप हिमालय, चिंतित पर चुपचाप हिमालय, प्रकृति नटी के चित्रित पट पर, अनुपम अद्भुत छाप हिमालय, जय हो सतलज बहन तुम्हारी।
बच्चों, इस प्रकार आपने इस पाठ का पठन किया। बच्चों, तो इस पाठ में लेखक नदियों को माता कहने से पहले बेटियों और बहनों के रूप में देखना चाहता है। जैसा कि आपने पाठ में पढ़ा, काका कालेलकर ने नदियों को लोक माता का दर्जा दिया है। उन्होंने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि नदियों से हमारी सभ्यता विकसित हुई है। नदियाँ हमारी संस्कृति की जनक हैं, किंतु लेखक कहता है कि नदियों को माता कहने से पहले हमें बेटियों और बहनों के रूप में भी देखना होगा। जिस प्रकार बेटियाँ ही संभ्रांत महिलाएँ बनती हैं, विशाल और शांत रूप में परिवर्तित होती ये नदियाँ पहले बेटियाँ ही होती हैं। हिमालय की गोद से ये बेटियाँ ही निकलकर मैदानों में विशाल रूप में नदी का रूप धारण कर लेती हैं। लेखक कहता है, हिमालय की बेटियाँ उछलती कूदती समुद्र में जाकर मिलती हैं। लेखक कहता है कि हमें पहले इन्हें बेटियाँ, बहनें और प्रेमिका के रूप में भी देखना होगा, तभी हम समझ पाएँगे कि नदियों का उद्गम क्या है और नदियों का लक्ष्य क्या है। तो मैं समझता हूँ कि आपको यह पाठ पूरी तरह से समझ आ गया होगा।
बच्चों।
तो चलिए कुछ अभ्यास के प्रश्न भी करें। इसी पाठ से मिलते जुलते कुछ अभ्यास के प्रश्न मैं आपसे पूछूँगा और आप उसका उत्तर मुझे सोचकर अच्छे से देंगे। पहले बहुविकल्पीय प्रश्न, मैं आपको एक से अधिक विकल्प दूँगा और आप उस पर टिक करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरा पहला प्रश्न है, लेखक ने इस निबंध में किस विषय पर चर्चा की है? बताइए जरा किस विषय पर चर्चा की है? मेरा पहला विकल्प है पहाड़ियों और नदियों की। दूसरा विकल्प है माता पिता की। बताओ बताओ, सही जगह पर टिक करो। बिल्कुल सही, पहाड़ों और नदियों की। इसमें लेखक ने नदियों को किन किन रिश्तों के रूप में बताने की कोशिश की है? पहला विकल्प है माता, बहन, प्रेयसी, पुत्री और दूसरा विकल्प है पिता, भाई, बहन। बताइए। हाँ, सोचिए। बिल्कुल सही, माता, बहन, प्रेयसी और पुत्री। तीसरा प्रश्न सुनिए। लेखक ने इस निबंध में किस महाकवि की चर्चा की है?
पहला विकल्प है यक्षिणी और दूसरा विकल्प है महाकवि कालिदास। बताइए, सोचिए, पाठ में आपने पढ़ा था ना, किसकी बात की है? महाकवि कालिदास की। महाकवि कालिदास के मेघदूत ग्रंथ में उन्होंने बेतवा नदी की चर्चा की है। चलिए अगला प्रश्न, लेखक ने हिमालय और समुद्र को कौन सा रूप देने का प्रयास किया है? पहला विकल्प है ससुर और दामाद, दूसरा है माँ और बेटी। बताइए किस रूप में देखने की कोशिश की है? बिल्कुल सही, ससुर और दामाद। अगला प्रश्न सुनिए, लेखक को दूर से नदियां कैसी नजर आती थीं? पहला विकल्प है शोर मचाती हुई और दूसरा विकल्प है शांत और गहरी। बताइए कैसी नजर आती हैं उसको नदियां? बिल्कुल सही, शांत और गहरी। अगला प्रश्न सुनिए, इस निबंध में दुबली पतली किसको बोला गया है? जी हाँ, इस निबंध में दुबली पतली किसको बोला गया है? नदियों को, पहाड़ियों को? बिल्कुल सही, नदियों को। अगला प्रश्न सुनिए, इस निबंध में कौन सी दो महानदियों की बात की गई है? पहला विकल्प है सिंधु और ब्रह्मपुत्र और दूसरा विकल्प है सतलुज और जमुना। बिल्कुल सही, सिंधु और ब्रह्मपुत्र। शाबाश, आपने अभी तक के सभी प्रश्नों के उत्तर सही दिए। अब हम सही गलत करते हैं। मैं आपको पंक्ति बोलूँगा और आपने बताना है कि यह पंक्ति सही है या गलत। तो शुरू करें। लेखक को पहाड़ियाँ चढ़ना बिल्कुल पसंद नहीं था। ये बात सही है कि गलत? गलत, क्योंकि लेखक हिमालय पर जाता है तभी तो नदियों के बारे में लिखता है ना। हिमालय पहाड़ी क्षेत्र है तो लेखक को पहाड़ों पर जाना अच्छा लगता था। दूसरा वाक्य सुनिए, क्या लेखक ने नदियों को माता का रूप बताने का प्रयास किया है? नहीं, गलत है ये। शाबाश, गलत है। क्यों? लेखक ने नदियों को बेटियों और बहनों का रूप बताने का प्रयास किया है ना। चलिए अगली पंक्ति पढ़ता हूँ, बताइए सही है या गलत। नदियाँ हिमालय की गोद से निकलती हुई समतल जगह पर समुद्र से जाकर मिलती हैं।
सही है, बिल्कुल सही। नदियाँ हिमालय की गोद से निकलकर मैदानी इलाकों में से होती हुई समुद्र से जाकर मिलती हैं। बिल्कुल सही, शाबाश। चलिए अगली पंक्ति का जवाब दीजिए, सही है या गलत? नदियाँ छोटे बच्चों की तरह हिमालय में बाल लीला करती हैं। बताओ बताओ, सही है कि गलत? सही। नदियाँ छोटे बच्चों की तरह हिमालय में बाल लीला करती हैं। और आखिरी पंक्ति पढ़ रहा हूँ मैं सही गलत बताने के लिए, सुनिए ध्यान से। लेखक ने इस निबंध में प्रकृति की घोर निंदा की है। गलत। लेखक ने इस निबंध में प्रकृति की प्रशंसा की है। उन्होंने पहाड़ों और नदियों की बात की है ना, तो प्रकृति की प्रशंसा की है, प्रकृति के बारे में अच्छे से बताया है। कैसा लगा आपको? बहुत सही जवाब दिए आप लोगों ने सही गलत के। चलिए, इस पाठ में कुछ विशेषणों की चर्चा लेखक ने की है, तो हम व्याकरण के इस अंश में विशेषण के बारे में पढ़ेंगे। पहले बच्चों, आप मुझे बताएंगे कि विशेषण क्या होते हैं? चलिए मैं बताता हूँ। संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं, और जिन शब्दों की हम विशेषता बताते हैं वो शब्द विशेष्य कहलाते हैं। यानी जो विशेषता है उसे हम विशेषण कहते हैं और जिसकी विशेषता बताई जा रही है उसे विशेष्य कहते हैं। तो मैं यहाँ पर आप लोगों को कुछ विशेषण दे रहा हूँ और कुछ विशेष आपने उन्हें मिलाने हैं। चलिए अब देखिए, विशेषण है पहला संभ्रांत और उसके सामने विशेष्य है वर्षा। दूसरा विशेषण है चंचल और उसके सामने विशेष्य है जंगल। तीसरा विशेषण है समतल और उसके सामने विशेष्य है महिला। चौथा विशेषण है घना और उसके सामने विशेष्य है नदियाँ। और आखिरी विशेषण है मूसलाधार और उसके सामने विशेष्य है आंगन। तो चलिए इसका मिलान कीजिए। हाँ, चलिए चलिए करिए। संभ्रांत किसका विशेषण है, बताइए बताइए। शाबाश, महिला का विशेषण संभ्रांत है। आपने पढ़ा था ना संभ्रांत महिला शब्द इस पाठ में, तो संभ्रांत महिला, महिला का विशेषण है संभ्रांत। अब देखिए अगला विशेषण चंचल। चंचल किसका विशेषण है, बताइए बताइए। चंचल नदियां के लिए प्रयोग किया गया है। चंचल नदियां, नदियां विशेष्य है और चंचल विशेषण है।
शाबाश। अगला बताइए, समतल। समतल किसके लिए है? बताइए बताइए। समतल आँगन के लिए। आँगन समतल। समतल विशेषण है, आँगन विशेष है, समतल आँगन। हमने तीन कर लिए ना? शाबाश, आप अच्छा कर रहे हैं। चलिए चौथा करते हैं। घना किसका विशेषण है? देखिए अब तो दो ही रह गए ना। घना जंगल, शाबाश। जंगल का विशेषण है घना, जंगल की विशेषता है घना, घना जंगल, और विशेष है जंगल, विशेषण है घना। शाबाश। आखिरी करें, मूसलाधार। अब तो आपको पता ही चल गया ना, मूसलाधार वर्षा। जब खूब तेज वर्षा होती है तो उसे हम कहते हैं मूसलाधार वर्षा। वर्षा विशेष है और मूसलाधार विशेषण। शाबाश। अब हमने ये विशेषण विशेष कर लिए। चलिए हम आगे चलते हैं।
बच्चों,
आप लोगों ने इस पाठ में बेतवा नदी पढ़ा था। बेतवा नदी पढ़ा था ना? बेतवा नदी का लेखक ने इस पाठ में प्राचीन नाम भी दिया है। प्राचीन नाम क्या पढ़ा था आपने? बेतवा का प्राचीन नाम लेखक ने लिखा है वेत्रवती। जब बेतवा का एक प्राचीन नाम वेत्रवती है तो आप क्या ये जानने की कोशिश करेंगे कि हमारी अनेक नदियाँ और भी तो होंगी जिनका प्राचीन नाम होगा? तो
बच्चों,
कई सारी नदियों के नाम आपने प्राचीन नाम ढूँढने हैं। आप पता करने की कोशिश करें कि हमारी जो नदियाँ हैं, गंगा, यमुना, झेलम, व्यास, सतलुज, इनके प्राचीन नाम क्या हैं। आप कोशिश करेंगे ना? शाबाश। आप अपनी मम्मी से, पापा से या जिस किसी से या किताब में से ढूंढिए कि हमारी अन्य नदियों के प्राचीन नाम क्या हैं। आपको पता लगेगा नए नए नामों के बारे में कि पुराने समय में इन नदियों को क्या कहा जाता था और अब इस समय में हम किन नामों से पुकारते हैं। शाबाश। अब आगे चलें, हम थोड़ा सा रिक्त स्थान करेंगे। बच्चों, इस पाठ में आपने जो भी पढ़ा, पाठ को ध्यान से पढ़कर रिक्त स्थानों की पूर्ति करेंगे। चलिए मैं आपको पंक्ति देता हूँ और उसे आप उसके रिक्त स्थानों की पूर्ति करेंगे। मैं पहली पंक्ति पढ़ रहा हूँ। वह कौन सा डैश है जिसने इन्हें बेचैन करके रखा है? बताइए बताइए, किस खाली स्थान में क्या भरा जाएगा?
शाबाश, आपने पाठ अच्छे से पढ़ा। वह कौन सा लक्ष्य है जिसने इन्हें बेचैन करके रखा है? चलिए अगली पंक्ति में बताइए क्या भरा जाएगा। उनके प्रति मेरे दिल में डैश और आदर के भाव थे। बताइए यहाँ रिक्त स्थान में क्या भरा जाएगा? शाबाश, उनके प्रति मेरे दिल में श्रद्धा और आदर के भाव थे। तीसरी पंक्ति बताइए। काका कालेलकर ने नदियों को डैश का रूप दिया है। बताइए जरा यहाँ क्या भरा जाएगा? शाबाश, आपने पढ़ा था ना? बिल्कुल सही, काका कालेलकर ने नदियों को लोक माता का रूप दिया है। चलिए अगली पंक्ति पढ़ते हैं। महाकवि कालिदास को भी नदियों का डैश रूपक पसंद था। बताइए जरा यहाँ पर रिक्त स्थान में क्या भरेंगे? शाबाश, महाकवि कालिदास को भी नदियों का सचेतन रूपक पसंद था। शाबाश, आप अच्छा जवाब दे रहे हैं। अब हम आखिरी पंक्ति पढ़ते हैं। इन नदियों को माता के रूप में देखने से पहले हम इन्हें डैश के रूप में भी देख सकते हैं। यहाँ क्या भरा जाएगा रिक्त स्थान में? शाबाश, इन नदियों को माता के रूप में देखने से पहले हम इन्हें बेटियों के रूप में भी देख सकते हैं। शाबाश, आपने सभी रिक्त स्थान अच्छे से भरे और ठीक भरे हैं। तो बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये पाठ अच्छे से समझ आ गया होगा। अपने विशेषण की अच्छे से तैयारी करें और अभ्यास करते रहें। पाठ को समझें और दोबारा पढ़ें। घर पर रहें, सुरक्षित रहें, खुश रहें। धन्यवाद।